इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे आप OnePlus का 11R EMI पर खरीद सकते हैं Amazon से, जो कि एक OnePlus का लेटेस्ट फ़ोन है, उसको आप किस्तों पर कैसे खरीद सकते हैं Amazon से। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने Amazon की साइट ओपन कर ली है। चलिए हम सर्च पर क्लिक करके OnePlus 11R search कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं जैसे ही सर्च करूँगा सारे वेरिएंट हमारे सामने आ जाएंगे। तो दोस्तों ये वाला जो सबसे फर्स्ट वाला वेरिएंट है ये इसमें ख़रीदना चाहता हूँ, जो कि आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी में है। तो यहाँ पर ये है सोनिक ब्लैक इसका कलर है, और एक और इसमें कलर अवेलेबल है ग्लैटिक सिल्वर। तो ये दो कलर इसमें सिर्फ अवेलेबल है दोस्तों, इसके अलावा इसमें दो और कोई अलग कलर नहीं है। सिंपल emi पर ख़रीदने के लिए सबसे पहले हमें इसकी emi जाननी होगी। तो emi वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, जहाँ से आप इसकी emi की पूरी जानकारी ले पाएंगे। तो यहाँ पर कई सारे बैंकों के क्रेडिट कार्ड आ जाएंगे। ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा Vim only no cost EMI card. तो यहाँ पर अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो दोस्तों वे कार्ड आपके सामने आ जाएंगे जिनका आपको कोई ब्याज नहीं देना पड़ता, जिसमें नो कॉस्ट emi का ऑफर है। तो अभी हम इसको ऑफ कर देते हैं क्योंकि मेरा जो है एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर emi का पूरा चार्ट बना हुआ जाएगा, कैसे कैसे इसकी emi है। दो ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, नो कॉस्ट EMI plan और एक standard plan. No cost EMI में दोस्तों आपको कोई ब्याज नहीं देना पड़ता, जितने आपकी मोबाइल की कीमत नहीं देने हैं। जैसे कि तीन महीने की तेरह हज़ार है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्काउंट नौ सौ पंद्रह रुपये का, और कीमत अब भी टोटल वही बैठ रही है जो हमने देखी थी। तो यहाँ पर जैसे छः महीने की emi है छः हज़ार रुपये कुछ, और पंद्रह सौ का इस पर डिस्काउंट है, और कीमत अभी भी दोस्तों वही है, लेकिन टाइम बढ़ गया है, कीमत अभी वही है। यहाँ पर दोस्तों कीमत पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, नो कॉस्ट emi पे कीमत आपके मोबाइल की वही है, उतने ही आपको अमाउंट देना होगा। लेकिन जो इसका स्टैंडर्ड प्लान है, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं दो प्लान है। अगर आपको दो साल की emi लेनी है ये अट्ठारह महीने की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात हज़ार रुपये का इस पर इंटरेस्ट रेट लग रहा है, यानी कि जो आपके मोबाइल की कीमत है सात हज़ार, उससे फालतू आपको देने पड़ेंगे, क्योंकि ये दोस्तों एक ब्याज होता है, इंटरेस्ट रेट जिसे कहते हैं। तो यहाँ पर ये चेक करने के बाद तो यहाँ पर मैं लेना चाहता हूँ बारह महीने की, जो कि है नो कॉस्ट emi। इस पर देख सकते हैं तीन हज़ार का ऑफर भी मिल रहा है। तो यहाँ पर सिंपल आपको करना क्या होगा, बाय now के बटन पर क्लिक कर देना है, जो ऑरेंज से कलर में दिया गया है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमारे सामने पेमेंट मेथड आ जाएगा। तो कई सारे पेमेंट मेथड है यहाँ पर। पहला है अदर यूपीआई ऐप, जिसमें फ़ोनपे, गूगल पे इस तरह के ऑप्शन है। उसके बाद दोस्तों ATM card, credit card, debit card से भी आप कर सकते हैं। इसके नीचे है नेट बैंकिंग का ऑप्शन, और सबसे नीचे है emi, जिस पर हमें ये लेना है। तो किस्तों पर emi वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे, और यहाँ पर सिलेक्ट emi ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको, और यहाँ पर ऐड ए न्यू कार्ड पर क्लिक कर दीजिए, और एंटर कार्ड डिटेल पर यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों आप अपने कार्ड की डिटेल डालनी होगी, तो यहाँ पर वेट करना होगा थोड़ा सा, पाँच से छः सेकंड का। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। पहले आपको यहाँ पर अपने कार्ड की डिटेल डालनी है, फिर कार्ड का नंबर और एक्सपायरी डेट डालने के बाद एंटर your card detail पर क्लिक कर दीजिए, आपका ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ ये emi का प्रोसेस क्या होता है, कैसे आपको पैसे देने पड़ते हैं, कैसे आपको emi भरनी पड़ती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जैसे आप कोई ऑर्डर करेंगे क्रेडिट कार्ड पर emi के ऑप्शन से, तो सारे पैसे दोस्तों क्रेडिट कार्ड कंपनी तभी दे देती है जहाँ से आप वो मोबाइल ऑर्डर करते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे emi कैसी, जब सारे पैसे तभी चले जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो आपने emi देखी थी तीन महीने की, छः महीने की और बारह महीने की, उतने पैसे आपको अपने क्रेडिट कार्ड में हर महीने जमा करने होते हैं ताकि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट उतनी बढ़ पाए जितनी आपने एक इस मोबाइल में खर्च कर दी है। तो आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट बढ़ाने के लिए उतनी emi आपको हर महीने अपने क्रेडिट कार्ड के अंदर जमा करनी होती है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, अगर आपको चालीस हज़ार का कोई मोबाइल लेना है तो आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट पचास हज़ार होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप emi पर कोई भी मोबाइल बाय कर सकते हैं Amazon से। तो ये तरीका होता है। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर लिख कर ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।